Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Harsh_Kz। हाँ तो गाइस, आप सभी को पता है 15-20 दिनों से मैं आप लोगों के साथ प्रॉपर अपडेट शेयर नहीं कर पा रहा हूँ, जबकि काफ़ी सारी अपडेट है मल्टीपल मूवी के बारे में, multiple teaser, trailer and exclusive and latest buzz updates हैं जो कि मैं आप लोगों के साथ शेयर नहीं कर पा रहा हूँ। तो उस चीज़ के लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ क्योंकि मैं काफ़ी दिनों से टूर पर हूँ, इंटरनेट ना होने के कारण मैं आप लोगों के साथ अपडेट शेयर नहीं कर पा रहा हूं। लेकिन आज से दो दिन के बाद मेरे घर में प्रॉपर तरीके से अपडेट शेयर करूंगा। और गाइज ये जो वीडियो होने वाला है काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि अपन बात करेंगे सालार शौर्यंगा पार्वम पार्ट टू के लीक्ड पिक्चर के बारे में, Tunnel Fight Sequenace के बारे में। और जो भी भाई साहब Salaar Part 2 को नहीं जानता है तो जान लो, वरना सालार देवरथा रायसार चीर कर रख देगा। और वहीं बात करेंगे अपन स्पिरिट के एक अप्रोचमेंट के बारे में कि संदीप रेड्डी वांगा ने एक ह्यूज कास्ट को भाई साहब अप्रोच किया है इंपॉर्टेंट कैरेक्टर के लिए। तो भाई मुंह क्या देख रहे हो, वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि हम ऐसी बैक टू बैक अपडेट लाते हैं किसके लिए, आप ही के लिए। तो चलिए जान लेते हैं। तो गाइस पहले मैं आप लोगों को बताता चलूं, सालार की जितनी भी अपडेट्स एंड जितने भी लीक्ड हैं भाई सब इंडियन सिनेमा में एक ऐसा हैंगओवर मचा रहे हैं जिसे जानने के बाद, सोचने के बाद काफी लोग ऐसे डरे डरे से घूमते हैं और घबराते हैं कि भाई सब जिस दिन one and only Prabhas Anna sir Salaar Shaurya Parvam के साथ आएंगे भाई साहब मतलब क्या करने वाले मुझे बताने की जरूरत नहीं है। तो गाइस पहले मैं आप लोगों को ये चीज क्लियर करता चलूं, सालार शौर्यंगा पार्वम का एक पिक्चर लीक्ड हुआ है, वो भी one and only Prabhas Anna sir का, काफी ब्रूटल, काफी काटा पीटी लेवल पे, क्योंकि वहां पर जिस तरह से वो मारते नजर आ रहे हैं, मैं जस्ट बात कर रहा हूं पिक्चर के बारे में जहां पर वो भाई सब मारते हुए नजर आ रहे हैं। और वहीं टर्नल का जो फाइट सीक्वेंस है, जो बीटीएस बिहाइंड द सीन है, वो भी लीक्ड किया गया है। और भाई जिस तरह से लीक्ड किया गया है, काफी लोग बोलेंगे कि भाई साहब कौन सा Tunnel Fighting Sequenace, तो पहले मैं आप लोगों को बताता चलूं, आप लोगों ने जब सालार शौर्यंगा पार, सालार सीज फायर पार्ट वन देखा होगा, जब Prabhas अन्ना सर की यानी कि देवरथा राय सर की खान सर में एंट्री होती है, तो जब वो अपना पंच लगाते, पंच बोलेंगे क्या बोलेंगे, जैसा फिंगरप्रिंट होता तो हैंड प्रिंट देते हैं, जिसके अंदर वो इंटर करते हैं तो उनका एक चाइल्ड, चाइल्ड एक्टर भी देखने को मिलता है अपोजिट में। तो वो Tunnel Fighting Sequenace का कुछ एक पोर्शंस अपने को देखने को मिला था, ये वाला पोर्शंस। तो भाई साहब यही वाला पोर्शंस में इतना फाइटिंग सीक्वेंस होने वाला है, इतना फाइटिंग सीक्वेंस होने वाला है, क्योंकि Prabhas अन्ना इतने ब्रूटल होने वाले हैं, इस तरह से मार काट कर रखने वाले हैं। एक थिंग मैं आप लोगों को बताता चलूं, जो काली माता वाला जो एक्शन सीक्वेंस है जो है ना, आप लोगों ने देखा होगा काली माता वाला एक्शन सीक्वेंस, भाई साहब वो उसके सामने कुछ भी नहीं है, इतना हैवी लेवल पे क्रूर दिखाई देने वाले हैं Prabhas अन्ना। आप खुद सोचो, सालार सीज फायर पार्ट वन का जितना भी भाई साहब एक्शन सीक्वेंस था, जितना भी ड्रामा था, चाहे वो मल्टीपल कास्ट का हो, जितने भी काफ़ी सारी चीज़ें थे, काफ़ी ह्यूज लेवल थी, लेकिन उसी के साथ साथ हर कुछ अपने को यूनिक लेवल पर देखने को मिला था। तो उसी की तरह टर्नल वाला फाइटिंग सीक्वेंस एक अलग ही यूनिक कॉन्सेप्ट होने वाला है इंडियन सिनेमा में। और सच में गाइज मैं प्रशांत नील के लिए ये सोचता हूँ कि यार ये अकेला दुबला पतला सा आदमी इतना यूनिक थिंक, इतना यूनिक एक्शन सीक्वेंस अपने माइंड में कैसे रख सकता है। मतलब कि मैं सोचता हूँ, डरता हूँ, घबराता हूँ उन लोगों के लिए जो कि Prabhas अन्ना सर का मजाक बनाते हैं, उनके मूवियों को ट्रोल करते हैं कि यार वो एक अकेला आदमी पूरे इंडियन सिनेमा पर भारी पड़ रहा है। और भाई सब जब सालार सोरियंगा पार्वम पार्ट टू का ये टर्नल वाला एक्शन सीक्वेंस आप जब भी देखेंगे थिएटर में तो आप यही बोलने वाले हैं कि यार ये अकेला यार क्या करने को तैयार है, क्योंकि इस लेवल पे इतने ब्रूटल देवव्रता राय सर दिखाई देने वाले हैं, किसी ऑडियंस ने, किसी फैंस ने, इवन हेटर्स लोगों ने सोचा नहीं होगा कि प्रशांत नील ने किस तरह से Prabhas अन्ना सर को सालार सोरियंगा पार्वम पार्ट टू के एक्शन सीक्वेंस को किस तरह से प्रिपेयर किया। भाई सब सोचकर ही डर लग रहा है टर्नल वाला फाइटिंग सीक्वेंस जिसका मैं बिहाइंड द सीन देख चुका हूं। और मैं आप लोगों को सच बताऊं ना भाई सब, जब भी होगा इतना पावरफुल होगा कि किसी ने सोचा नहीं होगा। तो गाइस ये तो बात हो गई है Salaar Part2 सोरियांगा पार्वम के लीक्ड के बारे में, जो कि पिक्चर लीक्ड हुआ है, बीटीएस के बारे में, टर्नल वाले फाइटिंग सीक्वेंस के बारे में। लेकिन अब बात कर लेते हैं संदीप रेड्डी वांगा की upcoming most anticipated project Spirit के एक अप्रोचमेंट के बारे में। तो गाइज रिसेंटली संदीप रेड्डी वांगा ने मलयालम इंडस्ट्री के लेजेंडरी एक्टर मम्मूटी सर को भाई सब अप्रोच किया है इंपॉर्टेंट कैरेक्टर के लिए। अब गाइज मम्मूटी सर की रिसेंटली मैं तो ऑलरेडी काफ़ी पिक्चर देख चुका हूँ, लेकिन मुझे जो ब्रह्मासुरम जो थी ना, ब्रह्मासुरम जो आई थी रिसेंटली, ब्लैक एंड वाइट थी, और टर्बो मूवी भी काफ़ी अच्छी लगी थी। तो यार मैं ये सोच रहा हूँ कि वो अकेला 75 ईयर प्लस का, आई थिंक सो पिचहत्तर ईयर प्लस उनकी ईयर मतलब एज है, तो वो जब वो ऑन कैमरा होते हैं, ऑन स्क्रीन होते, भाई सब चीर कर रख देते। और यहाँ पर तो ब्रूटलिटी मतलब कि भर भर के दिखाई देने वाली स्पिरिट मूवी के अंदर। तो मम्मूटी सर का किस तरह का कैरेक्टर होने वाला ये देखना काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा। और सच में गाइस जो भी होने वाला है, जब भी होगा, इतना बाप लेवल पर होगा कि हेटर्स लोगों ने सोचा नहीं होगा। बाकी यार मैं काफी ज्यादा एक्साइटेड हूँ क्योंकि मैं Prabhas अन्ना सर का फैंस हूँ, उस साउथ इंडस्ट्री का फैन हूँ जो कि back to back upcoming must anticipated project दे रहे इंडियन सिनेमा में एक नया पहचान बना रहे अपने कंटेंट के दम पे, ना कि नंगे नाच के दम पे। बाकी गाइस आप लोग बताओ क्या लगता है Salaar Part2 के पिक्चर के लीक्ड के बारे में, बीटीएस के बारे में, टर्नल वाले फाइटिंग सीक्वेंस के बारे में, स्पिरिट के इंपॉर्टेंट कैरेक्टर के बारे में, ममूटी सर के बारे में क्या लगता है, अपने ओपिनियन comment सेक्शन में जरूर बताइएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर से एक न्यू अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।